आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल जय माँ डिजिटल स्टूडियो सुरदना पड़ेरा।
भाइयों, आज हम आपको क्षत्रिय राजपूत सम्राट नागभट प्रतिहार के बारे में बताने जा रहे हैं। सम्राट नागभट्ट प्रतिहार लक्ष्मणवंशी प्रतिहार क्षेत्रीय वंश का वस्तुत राजनीतिक इतिहास प्रमुख रूप से इसके संस्थापक नागभट प्रथम से प्रारंभ होता है। नागभट प्रथम के परदादा महाराज हरिश्चंद्र प्रतिहार का समय डॉक्टर बैजनाथ के अनुसार छठी शताब्दी के आसपास था। डॉक्टर के सी श्रीवास्तव के अनुसार इस वंश की प्राचीनता पांचवी सदी तक जाती है। पुलिकेशिन द्वितीय के ऐहोल अभिलेख के बाईसवें श्लोक से गुजरात्रा प्रदेश वर्तमान का गुजरात भड़ोच का उल्लेख सर्वप्रथम हुआ है। महाराज हरिश्चंद्र का पुत्र रजिल, रजिल का पुत्र नरभट्ट एवं नरभट्ट का पुत्र नागभट था। इस आधार पर इतिहासकार नागभट का काल सात सौ तीस ईस्वी से प्रारंभ मानते हैं। सात सौ तीस ईस्वी वे कालखंड था जब नागभट प्रथम ने भीनमाल पर अधिकार कर वास्तविक रूप से प्रतिहार साम्राज्य का श्री गणेश किया था। उस समय नागभट पुण्य युवा अवस्था में था। नागभट के पिता नरभट्ट Mandore के शासक थे। लगभग सात सौ पच्चीस ईस्वी के आसपास अरब के मुस्लिमों ने सिंध व मुल्तान पर अधिकार करने के पश्चात Mandore राज्य पर आक्रमण किया था। परंतु राजकुमार नागभट ने आगे बढ़कर अरबों प्रत्याक्रमण कर उन्हें बुरी तरह पराजित किया तथा पलायन करने पर बाध्य किया। अरब सेनाएं Mandore को छोड़कर भीनमाल की ओर बढ़ गई। उस समय उनका अरब सेनापति जुनैद था। अरब सेनापति जुनैद Mandore के Pratihar क्षेत्रियों से हार पीट कर पराजित होने के बाद भीनमाल की ओर बढ़ा। उस समय भीनमाल में चावड़ा क्षेत्रियों का शासन था। यहाँ का शासक कमजोर था, अतः अरबों ने इसे जीत लिया तथा वे उज्जैन की ओर आगे बढ़े। बलादुरी ने अपने ग्रंथ में लिखा है, अरब सेनापति जुनैद खान ने उज्जैन, बहरीमद, अलमालिवद, मालवा, मारवाड़, वलमंडल, देहनाज और बरवास भड़ोच पर आक्रमण किए। उसने भीनमाल पर अधिकार किया। इससे स्पष्ट है कि आक्रमणों में उसे केवल भीनमाल पर ही सफलता मिली। उज्जैन उस समय कन्नौज सम्राट यशोवर्मन के शासन अंतर्गत था। गौड़वों के अनुसार अरबों के आक्रमण की जानकारी मिलते ही यशोवर्मन महेंद्र पर्वतीय राजाओं की विजय यात्रा को बीच में छोड़कर सीधा मध्य प्रदेश को पार करते हुए उज्जैन आकर अरबी सेनाओं पर प्रत्याक्रमण किया।
आक्रमण इतना जबरदस्त था कि अरबों के पांव उखड़ गए। उसने उनका पीछा करते हुए उनके युद्धों में पराजित करते हुए सिंध के पार खदेड़ दिया। अरब केवल मकरा मकराने ही अरबों के पास रह गया। वहां से यशोवर्मन Mandore गया, वहां उसका स्वागत हुआ। ऐसा लगता है कि नागभट प्रथम को उसने भीनमाल मजबूत करने के लिए कहा। उस काल में भीनमाल का बहुत ही महत्व था, क्योंकि सिंध में भीनमाल होकर ही मालवा व कन्नौज मध्य प्रदेश में जाया जा सकता था। चीनी यात्री यूएन सांग छह सौ इकतालीस ईस्वी में भीनमाल गया था। उस समय वहां चावड़ा क्षेत्रीय का शासन था। शिशुपाल वध के लेख महाकवि माघ एवं यशोवर्मन Mandore से कुरुक्षेत्र चला गया। राष्ट्रीय संकट को देखते हुए भीनमाल की कमजोर स्थिति को ध्यान में रखकर नागभट प्रथम ने आक्रमण कर वहां से चावड़ा क्षेत्रीयों के शासन को समाप्त कर भीनमाल पर अधिकार कर लिया तथा अपनी राजधानी मेड़ता के स्थान पर भीनमाल स्थानांतरित कर ली। अब उसने विशाल शक्ति का संगठन कर Pratihar साम्राज्य की स्थापना की। नागभट प्रथम Pratihar क्षेत्रीय वंश के सर्वश्रेष्ठ योद्धा थे। नागभट को Pratihar साम्राज्य का संस्थापक भी माना जाता है। Mandore व मेड़ता तक केवल Pratihar ही थे। अब चूंकि गुजरात प्रदेश का शासक हो गया, अतः यही से ये वंश Gurjar Pratihar कहलाने लगा। Mandore के शासक Pratihar ही कहलाते हैं थे। गुजरेत्रा, आनर्त, सर्ब, माहीघाटी, अनूप, वलभी, सौराष्ट्र, काठियावाड़ा, कच्छभुज, Mandore, जांगल, कूपदुर्ग आदि स्थानों से खदेड़ना कार्य नागभट प्रथम ने किया। लाट थाना क्षेत्र से खदेड़ने का कार्य अवनी जैन आश्रय पुलिकेशन चालुक्य ने एवं मालवा, उज्जैन एवं सिंध से बाहर निकालने का कार्य सम्राट यशोवर्मन ने किया था। भीनमाल को राजधानी बनाने के पश्चात नागभट प्रथम ने पड़ोस में लगे राज्य जालोर पर अधिकार किया एवं वहां के स्वर्णगिरी पर्वत पर एक शत्रु का आतंकित करने वाला दुर्ग का निर्माण भी करवाया। उस समय जालोर में कौन शासन कर रहा था, इसकी जानकारी उपलब्ध नहीं है। कुवलय माला ग्रंथ से भी जालोर पर नागभट प्रथम के अधिकार की पुष्टि उपलब्ध होती है। उस समय Pratihar क्षेत्रीय वंश का राज्य विस्तार बड़े राज्यों तक फैला चुका था। उस समय के चारणों भाटों के अनुसार नागभट प्रथम Pratihar वंश में जो तीनों तीनों लोकों का रक्षक था। नागभट प्रथम नारायण की प्रतिकृति के रूप में उत्पन्न हुआ, जिसने सुकृतियों का नाश करने वाले मलेच्छों नरसों की अक्षौहिणी सेना विनाश कर दिया। भयंकर अस्त्र शस्त्रों से वह चार भुजाओं से शोभित प्रतीत होता था। साक्षात नारायण विष्णु लगता था। प्रसिद्ध इतिहासकार डॉक्टर वी के पांडे ने लिखा है, अरबों के युद्ध का वर्णन हमें अरब लेखक बहादुरी से भी प्राप्त होता है। उनका कथन है कि सिंध के गवर्नर जुनैद ने अनेक स्थानों पर विजय प्राप्त की, जिसके पास दस लाख सैनिक रहे हो। उसने उज्जैन पर भी आक्रमण किया, परंतु जुनैद के उत्तराधिकारी वहां हार गए, जिससे भारत के अनेक भूभाग उसके हाथों में निकल गए। वे आगे लिखता है, अरब लेखक बलादुरी के इस कथन से विदित होता है, इतनी बड़ी विशाल सेना के बावजूद जुनैद उज्जैन पर विजय प्राप्त नहीं कर सका। इसका प्रमुख कारण था कि इस समय उज्जैन का प्रमुख शक्तिशाली Pratihar क्षेत्रीय शासक सम्राट नागभट प्रथम था। नागभट प्रथम से अरबों का मुकाबला प्रमुख रूप से दो बार हुआ, एक Mandore में रहते हुए तथा दूसरा बड़ौत तथा कच्छ भुज में, और दोनों ही बार जुनैद को बुरी तरह पराजित होना पड़ा था। अतः नागभट का ऐसा कोप अरबों के मन में छा गया था कि वे उसका मुकाबला करने की सोच भी नहीं सकते थे। इसलिए ग्वालियर प्रशस्ति में कहा गया है कि मलेच्छों राजा की विशाल सेना को चूर करने वाला मानव नारायण विष्णु के रूप में वे लोगों की रक्षा के लिए उपस्थित हुआ था। Pratihar राजवंश के संस्थापक नागभट प्रथम के साम्राज्य में संपूर्ण मारवाड़ जिसने में डीडवाना तक प्रदेश यानी वर्तमान नागौर जिले गोडवाना जिसमें जालोर एवं आबू आते थे तथा उत्तरी गुजरात से लेकर बड़ौद तक का भूभाग आते थे। दक्षिणी राजस्थान का चित्तौड़ राज्य का शासक गोहिल क्षेत्रीय राजपूत बप्पा रावल एवं सिंध का जय सिंह मित्र थे। उस समय कनौज सम्राट यशोवर्मन भी मित्र थे। इस प्रकार नागभट प्रथम ने भीनमाल के अंतर्गत अपने साम्राज्य को प्राप्त शक्तिशाली बना लिया था। ये भारतीय पश्चिमी सीमा का वास्तविक Pratihar अर्थात रक्षक था। जय मां चामुंडा देवी, लक्ष्मणवंशी Pratihar, सूर्यवंश क्षेत्रीय, जय छात्र धर्म। हम अगली पोस्ट में आपको कुचामन का किला एवं जालोर का स्वर्णगिरी दुर्ग दिखाएंगे। जय Mihirbhoj pratihar, जय नागभट्ट प्रतिहार।
तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये वीडियो? अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। जय श्री राम।